दशम के भैया बहनों, आपने अभी सूरदास जी के दो पद पढ़े हैं। पहला पद था, उधो तुम हो अति बड़ भागी, और दूसरा पद था, मन की मन ही माछ रही। आज हम उनके तीसरे पद, हमारे हरि हारिल की लकड़ी, इसको पढ़ेंगे। तो आइए पहले इस पद को पढ़ते हैं। हमारे हरि हारिल की लकड़ी, मन क्रम बचन नंद नंदनौर, यह दृढ़ करी पकड़ी। जागत सोवत दिवस, जागत सोवत स्वप्न दिवस निशि, कान्ह कान्ह जकरी। सुनत जोग लागत है ऐसो ज्यों करुई ककड़ी। सुतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करी। यह तो सूर तिन्हिले सौंपो, जिनके मन चकरी। सूरदास जी लिखते हैं कि जब निर्गुण ब्रह्म का उपदेश देने के लिए उद्धव जी पधारते हैं गोपियों के पास, जब उद्धव जी गोपियों के पास आते हैं और उन्हें निर्गुण भक्ति का उपदेश देते हुए कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण के सगुण रूप को छोड़कर उनके निर्गुण रूप का ध्यान करें, वो तो सर्वत्र हैं, कण कण में हैं, और संसार के जो अन्य कर्म हैं, अन्य कार्य हैं, उसमें रत रहें। ऐसा नहीं कि सब कुछ छोड़ के आप सभी भगवान कृष्ण को रात दिन रट रही हैं और इस दशा में क्यों हैं। तब गोपियां कहती हैं, हे उद्धव जी, यह प्रेम की पीड़ा है, जाके पाँव न फटी बिवाई, सो क्या जाने पीर पर आई। आप ब्रह्म ज्ञान, तत्व ज्ञान, निर्गुण ब्रह्म की बातें कर सकते हैं, लेकिन आप हमारे इस प्रेम की, इस विरह की पीड़ा से अनभिज्ञ हैं। गोपियां कहती हैं उदाहरण देते हुए, अपने वाक चातुर्य से, अपनी वाक पटुता को दिखाते हुए गोपियां कहती हैं, हमारे हरि हारिल की लकड़ी। हारिल एक पक्षी होता है, हरि यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के लिए आया है। गोपियां कहती हैं कि जिस प्रकार हारिल पक्षी, हारिल पक्षी की यह विशेषता होती है कि वह सदैव अपने पंजों में एक लकड़ी को पकड़े रहता है, थामे रहता है। उसे ऐसा आभास होता है कि वह इस लकड़ी के सहारे ही उड़ रहा है। यह लकड़ी हमेशा उसके साथ उसकी रक्षा के लिए है। गोपियां कहती हैं उद्धव जी से, हे उद्धव जी, हमारे हरि हारिल की लकड़ी।
हमारे लिए भगवान श्री कृष्ण हारिल के पंजों में थामी हुई लकड़ी के समान है। आगे वो कहती हैं, मन क्रम बचन नंद नंदनौर यह दृढ़ करी पकड़ी। मन से, वचन से और कर्म से हमने सभी प्रकार से नंद नंदन भगवान श्री कृष्ण को दृढ़तापूर्वक पकड़कर अपने मन को उन्हीं में बसा लिया है। मन क्रम बचन नंद नंदन और यह दृढ़ कड़ी पकड़ी। गोपियाँ उद्धव जी से कहती हैं कि जिस प्रकार हारिल चिड़िया किसी लकड़ी को सदैव पकड़े रहता है, उसी तरह गोपियों ने हमने मन वचन और कर्म से श्री कृष्ण रूपी, श्री कृष्ण के प्रेम के रूपी लकड़ी को दृढ़तापूर्वक पकड़ लिया है और हम किसी प्रकार से इस लकड़ी को छोड़ नहीं सकते। आगे की पंक्तियों में गोपियाँ कहती हैं, अपनी स्थिति को बताती हैं, अपने विरह की व्यथा का वर्णन करते हुए कहती हैं, जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी कान्ह कान्ह जकरी। अरे उद्धव जी, हम तो जागते सोते रात दिन, यहाँ तक कि सपने में ही, अगर सपने भी हमारे आँखों में आते हैं नींद में, तो स्वप्न में भी हम कन्हैया कन्हैया नाम रटते रहती हैं। हमारा प्रेम तो इस प्रकार का है कि श्री कृष्ण के नाम को छोड़कर, श्री कृष्ण के रूप को छोड़कर, श्री कृष्ण को हमने इस प्रकार अपने अंतर मन में बसा लिया है कि उनके बिना हमारा कोई अस्तित्व नहीं है और उनके बिना हमें कुछ भी नहीं सुहाता। गोपियां कहती हैं, सो जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी कान्ह कान्ह जकरी, हम तो कन्हैया कन्हैया ही रटते रहती हैं। सुनत जोग लागत है ऐसो ज्यों करुई ककरी। गोपियों का वाक चातुर्य सूरदास जी ने बड़े अच्छे ढंग से दिखाया है। गोपियां ऐसे ऐसे उदाहरण देती हैं कि परम ज्ञानी उद्धव जी परास्त हो जाते हैं। गोपियां, गोपियों ने योग की तुलना इस पद में कड़वी ककड़ी के समान, कड़वी ककड़ी से करते हुए गोपियां कहती है कि जिस प्रकार कड़वी ककड़ी को खाया नहीं जा सकता, उसी प्रकार हमारे हृदय में योग कभी भी बस नहीं सकता। हम तो सगुन के उपासक हैं। निर्गुण भक्ति हमारे लिए उस कड़वी ककड़ी के समान है जो हर प्रकार से त्याज्य है, छोड़ देने के लायक है। सुनत जोग लागत है ऐसो, जब आप बता रहे हैं, योग की बातें सुना रहे हैं, सुनने के बाद ऐसा लग रहा है जैसे कोई कड़वी ककड़ी हो।
सुतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करी। गोपियाँ कहती हैं, सु मतलब वह, व्याधि मतलब रोग, पीड़ा पहुँचाने वाली वस्तु। कह रही हैं गोपियाँ, हे उद्धव जी, आप तो ऐसी बीमारी लेकर आए हमारे पास। हम्म, योग को, निर्गुण भक्ति को गोपियाँ एक व्याधि के समान बताते हुए कहती हैं, एक बीमारी के समान बताते हुए कहती हैं, आप तो ऐसी बीमारी लेकर आए हो जो हमने न तो कभी देखी, न सुनी और न कभी इसका व्यवहार करके देखा। हमने तो बस भगवान श्री कृष्ण से प्रेम किया है। आगे की पंक्ति में गोपियाँ कहती हैं, यह तो सूर तिन्हिले सौंपो जिनके मन चकरी। सूरदास जी की गोपियों की तरफ़ से लिखते हैं, कहते हैं कि हे उद्धव जी, यह जो योग साधना का संदेश आप लेकर आए हैं, आप हमें सुना रहे हैं, इसकी आवश्यकता हमें नहीं है। गोपियाँ समझाते हुए कहती हैं, योग की आवश्यकता क्यों है? चित्त को स्थिर करने के लिए, मन को एकाग्र करने के लिए कोई योग करता है। लेकिन हमारा मन तो पहले से एकाग्र है, हमारे चित्त में किसी प्रकार की कोई चंचलता तो है नहीं। हमारा अनुराग तो भगवान श्री कृष्ण के चरणों में है, उनके सगुण स्वरूप से हमें इतना प्रेम है कि उसके अतिरिक्त हमारा मन कहीं जाता ही नहीं है। तो फिर हमें योग की आवश्यकता क्यों है? योग की आवश्यकता उसे है जिसका मन चंचल रहता हो। गोपियां कहती हैं, यह तो सूर तिन्हिले सौंपो जिनके मन चकरी, जिनका मन चकरी के समान इधर उधर घूमते रहता है, जिनकी कहीं कोई स्थिर आस्था नहीं है। यह योग कहीं उनके मन को एक जगह एकत्र इकट्ठा करके, एक जगह एकाग्र करके उन्हें किसी एक निश्चित बिंदु पर एकाग्रता सिखा दे। लेकिन हम तो पहले से एकाग्र हैं, भगवान श्री कृष्ण के प्रेम में डूबी हुई हैं, उनको छोड़कर, उनकी छवि को छोड़कर हमें दिन रात नींद में, सपने में कभी भी और कुछ दिखता ही नहीं। इस प्रकार हमें इस योग की कोई आवश्यकता नहीं है। हम तो पूर्ण रूप से कृष्ण की दीवानी हैं। हमारे लिए आपका यह योग संदेश व्यर्थ है, बेकार है। इस प्रकार हम देखते हैं कि इस पद के माध्यम से गोपियों ने बड़ी कुशलता से अपने तर्कों के द्वारा परम ज्ञानी उद्धव जी को परास्त कर दिया और निर्गुण भक्ति पर सगुण भक्ति की विजय को बड़ी ही सफलतापूर्वक सूरदास जी ने इन पंक्तियों के माध्यम से अभिव्यक्त किया है।